एक और खादे तेल के दाम आजमान चूर रहे हैं तो दूसरी और नामी गिरामी कमपनियां गट तुली कर उपभोगताओं को चूना लगा रही हैं ऐसा ही एक मामला कानपूर में सामनी आया गुम्टी निवासी रूमी अरोला ने फॉर्चून जैसी प्रसिद कमपनी पर ठगी का आरोप लगाया उन्होंने बताया कि एक सब्ताह पहले वो फॉर्चून रिफाइंड के आधा दरजन पैकेट खरीद कर बाजार से लाए थे पांच पैकेट का उप्योग उन्होंने कर लिया एक पैकेट बचा था कम वजन होने का शक होने पर उन्होंने इसकी तॉल खराई पैकेट का वजन 820 ग्राम निकला जबकि पैकेट के रैपर में एक लीटर यानी 920 ग्राम रिफाइंड होने का दावा किया गया था इसके शिकायत उन्होंने कमपनी के टॉल फ्री नंबर पर की अगले दिन कमपनी के रिप्रेजेंटेटिव उनके पास आए और मामला रफादाफा करने को कहने लगे मेरे द्वारा नमानने पर लखनो कारियले से कमपनी कर्मचारियों ने संपर्क किया और मामला शान्त करने का प्रलोभन देने तक उतर आए मैंने साफ कर दिया कि ये मामला सिर्फ मेरा नहीं बलकि लाखों उपभोगताओं का है जो आख मूंद कर कमपनी की बात पर भरोसा कर रहे हैं आज फिर कमपनी के लखनों कारियले से अधिकारी और करमचारी अपनी तॉल मशीन लेकर मेरे घर पहुँचे उनकी मशीन में भी पैकेट का वजन 820 ग्राम ही निकला है तो उसके लिए हमने इनके टॉल फ्री नंबर पर इनको कंप्लेन करी तो कंपनी के लोगों ने कंपनी के लोगों ने जो है हमारे पास आए उन्होंने आके इसका सब वेट किया पूरी तरीके से जो जो उनके होते हैं सब तरीके से चक किया उन्होंने भी इसको वेट कम पा और दूसरी बार भी इनकी कमपनी के लोग आज फिर में पास सुबा लखनों से फोन आया गुपता जी का वह आए अपना तराजू भी अपना लेकिया है सब अपना लेकिया कमपनी की और से उन्होंने सब पूरे उसको चेक किया है उनको भी इसमें रिफाइंड कम मिला है और बात करते हैं और आज आज इसको नहीं उसका पकर रहा है उसके बाद कमपनी के इसा काम कर रही है अब तक लग्रोड पेकेट इन्होंने मार्केट में सप्लाई कर दिये यह अड़ानी कमपनी का फॉर्चुन रिफाइड है फॉर्चुन रिफाइड है